आध्यात्मिकता में भी जब हम शुरुआत करते हैं, हम चैलेंजेस फेस करते ही हैं और इन्हीं चैलेंजेस को फेस करते करते नई नई चीज़ें को सीखते हुए हम आगे बढ़ते हैं और आध्यात्मिक जीवन शैली भी हमारे लिए एक आदत बन जाती है।
ऐसे बीइंग्स के बारे में बताया जो आमतौर पर हम देख नहीं सकते हैं। ये एलियंस, छोटों से एलियंस बोलते हैं, लेकिन ये हायर मास्टर्स हैं जिन्होंने धरती पर आकर एक मैसेज बताया। जब ब्रह्मर्षि patriji ने कभी नहीं किया तो हम क्यों करते हैं? तो हर एक चीज़ हर एक पर्सन के लिए ओपन है।
अगर आप दूसरे लोग की प्रगति को देख रहे हैं या उनके एक्सपीरियंसेस को सुन रहे हैं और आप उनके एक्सपीरियंसेस को जज करते हैं, वो भी एक स्पिरिचुअल ब्लंडर हो जाता है।
आप meditation भी इतना ज़्यादा करने लगते हैं कि नॉर्मल आपके अगर बच्चे भी आपके पास आते हैं या आपके हस्बैंड आपके पास आते हैं, लेकिन आप उनको दूर हटा देते हैं कि वो meditation नहीं करते हैं, वो नहीं जानते होंगे कि मैं क्या गो थ्रू कर रही हूँ।
जब भी हम कोई एक नई चीज़ करना सीखते हैं, शुरू शुरू में हमें वो थोड़ा बहुत चैलेंजिंग लगता है, बट धीरे धीरे करते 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 समहाउ वो हमारी एक आदत बन जाती है। आध्यात्मिकता में भी जब हम शुरुआत करते हैं, हम चैलेंजेस फेस करते ही हैं और इन्हीं चैलेंजेस को फेस करते करते नई नई चीज़ें को सीखते हुए हम आगे बढ़ते हैं और आध्यात्मिक जीवन शैली भी हमारे लिए एक आदत बन जाती है। दोस्तों, आध्यात्मिक मार्ग पे चलना यानी कि पतले धागे जैसे एक रास्ते पे चलना, जितनी तेज़ी रफ्तार से हम इस पथ पर आगे चल सकते हैं, उतने ही आसानी से, उतने ही जल्दी हम इस मार्ग से पीछे हट सकते हैं, गिर सकते हैं। आध्यात्मिकता एक सांप सीढ़ी स्नेक्स एंड लैडर के गेम की तरह है। तो आज के Kya Khayaal Hai कि एपिसोड में हम बात करने वाले हैं उन सारी स्पिरिचुअल मिस्टेक्स जो हम कर बैठते हैं जाने अनजाने में, जिसकी वजह से हम ही हम ही बन जाते हैं एक अड़चन अपनी आध्यात्मिक मार्ग में। तो हमने हमने ये टॉपिक को अपनी लाइफ में अलग अलग फेजेस में, अलग अलग स्टेजेस में दूसरे मास्टर्स को देखते हुए, उनसे भी डिस्कस करते हुए ये पॉइंट्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं।
ये टॉपिक एक्चुअली एक आईना है जो एक्चुअली दिखाता है कि आप किधर हैं, किस स्टेट पर हैं, किस तरीके से अपने जीवन जी रहे हैं, उसके बारे में क्लैरिटी देता है। तो सबसे पहला ब्लंडर, मैं एक्चुअली पॉइंट पे आ जाऊँ तो सबसे पहला ब्लंडर है एक Obsession, अपने ही इस गोल के प्रति, अपने ही जीने के प्रति, अपने ही करने के प्रति, जो एक तरीके का Obsession कि बस ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा ही जीना चाहिए, जो भी इसके अलावा जो भी बंदा कोई करता है वो गलत है, वो विरुद्ध है।
या
और अपने ही आइडियोलॉजी के प्रति ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट करना जो आपकी आइडियोलॉजी से मैच करते हैं, और ऐसे लोगों को पीछे हटा देना जो आपके आपके सोल ट्राइब के पार्ट नहीं है।
या Yeah.
अक्सर जो हम कहते हैं वननेस, एक तरीके से हम एक एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं, लेकिन अपने ही आइडियोलॉजी के प्रति हम अटैच्ड हो जाते हैं, हम उसी को देखते हैं।
Yeah.
The first thing जो spirituality सिखाता है वो है मिडिल पाथ, यानी अपने फैमिली को बैलेंस करते हुए spirituality को भी बैलेंस करना।
Yeah.
लेकिन हम एक गुरु, मे बी एक मास्टर, मे बी एक वे ऑफ लाइफ में इतने ऑब्सेस्ड हो जाते हैं, एक तरीके से हम पोजेस्ड हो जाते हैं उसी आइडिया के साथ कि हम अब जो हमें करना चाहिए वो हम नहीं करते हैं।
Yeah. Yeah.
ये ये भी हो सकता है meditation के प्रति आप इतना ज़्यादा ओवर meditation कर देते हैं कि आप अपने normal day to day life का पार्ट नहीं, और आप meditation भी इतना ज़्यादा करने लगते हैं कि नॉर्मल आपके अगर बच्चे भी आपके पास आते हैं या आपके हस्बैंड आपके पास आते हैं, लेकिन आप उनको दूर हटा देते हैं कि वो meditation नहीं करते हैं, वो नहीं जानते होंगे कि मैं क्या गो थ्रू कर रही हूँ।
Yeah. Mm.
और इवन शाकाहार के प्रति आप इतने पोजेस्ड हो जाते हो उस आइडिया के प्रति, तो कोई भी बंदा उसके विरुद्ध बोलता है या कुछ और बोलता है, आप अग्रेसिव, एक वायलेंट तरीके से हो जाते हैं। हम जस्टिफाई करने लगते हैं अपने आप को कि नहीं यही सही है, यही होना चाहिए और जो आप कर रहे हैं वो गलत है।
Yeah.
तो जो हम बोलते हैं वननेस, उसके विरुद्ध ही हुआ ना।
Yeah.
तो Obsession अलग अलग तरीके से spirituality के पाथ में आता है। और अपने गुरु के प्रति भी एक Obsession होता है कि वो गुरु सही है, बाकी गुरु गलत है।
Yeah.
हम एक ही गुरु के पीछे रहते हैं, हम कोई और बुक नहीं पढ़ते हैं, केवल उस गुरु का अगर फोटो ना दिखाई दे तो वो गलत है।
Yeah. Yeah.
तो एक Obsession spirituality में आप एक बंद कमरे में जीना जैसे है, जहाँ पे आप बाहर नहीं जाना चाहते, ना ना ही देखना चाहते हैं, ना ही किसी को आने देते हैं।
Yeah.
तो ये एक spirituality में मेजर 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 अड़चन है।
स्टार्टिंग स्टार्टिंग में तो लगता है बहुत अच्छा है, बट धीरे धीरे वो रियलाइज़ नहीं करते हैं कि जो जिस कारण हमने ये ये आध्यात्मिक पाथ चुना था उसे हम बहुत ही दूर हट गए। Yeah that's absolutely true. And yeah इसी पॉइंट को और अगर हम इसी पॉइंट को और एक्सटेंड करें तो इट्स नॉट सरेंडरिंग. Spirituality का जो कोर एसेंस है वो है समर्पण, लीन हो जाना, एक हो जाना। बट जब हम इस पाथ पर चलना शुरू करते हैं, एक अड़चन बहुत बड़ी जो हमारे लिए बन जाती है वो है कंट्रोल करना हर एक चीज़ को, कि मैं मैनिफेस्टेशन जानता हूँ तो मेरी लाइफ ऐसी ही होनी चाहिए। मैं पॉजिटिव एफर्मेशंस को इतना ओवर ऑब्सेसिवली करूँगा कि मैं Reality को एक्सेप्ट करना छोड़ दूँ। अक्सर बहुत सारे लोग इसलिए जो dhyan नहीं करते और जो इन एक्सट्रीम लोगों को देखते हैं वो बोलते हैं अच्छा spirituality एक इल्यूजन क्रिएशन है कि आप अपने ही धुंधले दुनिया में जी रहे हैं कि आपको पता ही नहीं है। जितना इम्पोर्टेंट है अफर्मेशंस को के साथ जीना, दैट डज नॉट मीन कि आप Reality से दूर, दैट डज नॉट मीन आप Reality से दूर हट जाए।
Akashic records, third eye, chakras, balancing, ये सारा जो जार्गन जो हम spirituality में आने के बाद सुनते हैं, हमें लगता है कि यही सही है, और बाकी नॉर्मल Reality में अगर बंदा एक दूसरे को देखता है, बोलता है हाँ उसका और ऑरा बेकार है, वो इसलिए ऐसे काम करना है, तो हम लोगों को जज करने लगते हैं,
Yeah. Yeah. Life को आसान लेना, living life easily, life difficult नहीं है। आध्यात्मिक पथ पर आना ये नहीं है कि हमारी लाइफ में हर एक चीज़ एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, आ, हर एक चीज़ एक बहुत उसके अंदर डीप मीनिंग है। इनफैक्ट आपने ही कुछ दिन पहले मुझे एक ज्ञानोदय किया कि जब मैं बहुत ऐसे ढूंढ रही थी कि मुझे क्लैरिटी चाहिए, I want to know and understand, and आपने कहा था मुझे कि Alekhya आप क्लैरिटी वहाँ ढूँढने की कोशिश कर रही हो जहाँ पर आपको समर्पण करने की आवश्यकता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्पिरिचुअल लेसन हम सबके लिए ये है कि हमें समय समय पर ब्रेक लेना आना चाहिए। We should know when to take a break. अगर आप अपनी फैमिली के साथ दिस, अगर, अगर हम इसको ही अदर दूसरे शब्दों में बोले तो लिविंग इन द प्रेजेंट, पर जो अक्सर जो मिस्टेक हम कर बैठते हैं लिविंग इन द प्रेजेंट में हम इतना लिव करते हैं कि हम कॉन्सिक्वेंसेस भूल जाते हैं कि हर एक चीज़ जो हम करते हैं उसके पीछे उसके पीछे कुछ कॉन्सिक्वेंस होता है, या हम इतने ज़्यादा ऑब्सेस हो जाते हैं हमारे ही थॉट पैटर्न्स के रिलेटेड, हमारे ही हैबिट्स के प्रति कि हम दूसरों को ठुकराना शुरू कर देते हैं। ये ब्रेक किससे? That's also very important. हमारे एक फिक्स्ड रूटीन रहता है, हमारे 24 आवर्स अगर हम एक सिटी में जी रहे हैं, टाउन में जी रहे हैं या गांव में जी रहे हैं, हम सबका एक दिनचर्या में ये 24 घंटे का डिफाइंड रहता है। ऑफ कोर्स जब हम स्पिरिचुअल पाथ पर करना शुरू करते हैं तो हम बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी इसमें ऐड करते हैं। हम ध्यान करते हैं, स्वाध्याय करते हैं, सज्जन सांगत्य करते हैं। कुछ लोगों को भक्ति भाव बहुत पसंद है तो वो अपने पूजा पाठ में बहुत लीन हो जाते हैं। बहुत सारे लोग सत्संग के लिए जाते हैं। तो हमारे जो 24 आवर्स में कुछ और एडिशंस हो गए हैं। Now this is a routine which is fixed, और कभी-कभार हम इस रूटीन के साथ इतने ज़्यादा अटैच्ड हो जाते हैं कि अगर वो नहीं होता हमारे अंदर से एक बेचैनी फील करना शुरू करते हैं, एक अधूरापन फील करना शुरू करते हैं। ये नहीं है कि हम वो, वो जो हमारे प्रैक्टिसेस है उससे हट जाए, ये नहीं है कि जो अच्छी आदतें हमने अपनाई है अपने जीवन में उसको छोड़ दे, बट इतना ऑब्सेस नहीं रहना उन चीज़ों के साथ कि आप उनको पकड़ के रखें। अगर एक दिन बाय चांस आप बुक नहीं पढ़ पाते या मे बी आप वो क्लास अटेंड नहीं कर पा रहे, आप अपनी फैमिली के प्रति वो इरिटेशन मत दिखाइए कि नहीं मैंने, मैं कर नहीं पाई।
ये तुम्हारे वजह से मैं नहीं कर पाया।
हम आध्यात्मिकता में आए हैं कि जो होना है वो होगा, इस भाव को स्वीकारने के लिए, because जो भी हो रहा है बिन कारण नहीं हो रहा है, जो होना है वही होता है। तो उसमें जब हम अपने, जब हम कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, जब हम अपने रूटीन को अपने वश में लाने की कोशिश करते हैं, हम जो एसेंस ऑफ spirituality है उसको भूल जाते हैं, जो बेसिक ऑफ spirituality है उसको खो बैठते हैं। And this happens 99% of the time. It's very important. Of course perfect example Patri sir ही हैं। वो दिल्ली आए थे एंड संडे का दिन था एंड यूजुअली patriji का रूटीन ऐसे ही रहता है, जब भी वो ट्रैवल करते हैं सुबह से लेके रात तक किसी ना किसी के घर पे जाना, कोई meditation क्लास लेना या खाना पकाना या मीटिंग होता था। एंड वो संडे ऑलमोस्ट इलेवन ओ क्लॉक तक हो गया था एंड patriji नहाए नहीं थे। He was just sitting and talking and enjoy कर रहे थे सबकी कंपनी का, सबके अनुभव सुन रहे हैं, कुछ बातें कर रहे हैं, कुछ स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट्स बता रहे हैं। तो हम सब ऑफ कोर्स देख रहे थे कि ये क्या हो रहा है और सर को पूछा भी है। फिर हमने हिम्मत करके पूछ लिया कि सर आ, हमें हम नहाए। हमारा एक बिलीफ सिस्टम भी है और एक यूजुअल रूटीन भी रहता है सर का कि वो सुबह ही रेडी रह के he is ready to do whatever task, but उस दिन वो बहुत रिलैक्स थे। तो हम भी कंफ्यूज हो गए और ऑफकोर्स पूछा हमने सर से कि सर क्या बात है। He said break the routine यार, समय समय पर जो हम कार्य कर रहे हैं, जो रेगुलरली हम कर रहे हैं, उससे ब्रेक द रूटीन करना चाहिए ताकि हम अपने माइंड को कंडीशन ना कर बैठे। कुछ भी प्रोग्रामिंग, ओशो कहते हैं, कोई भी आदत बहुत ज़्यादा अगर आप उसको करना शुरू करते हैं, मध्यम मार्ग से हट जाता है, वो भी हमारे लिए एक Obsession बन जाता है। तो समय समय पर हमें रूटीन को ब्रेक करते रहना है। Do something exciting with your family, do something exciting for yourself. जो आप रेगुलरली नहीं करते वो कभी कभार करिए। अगर आप कभी भी जीन्स नहीं पहनते या आप ऑफिस के दिनों में आप सिर्फ सॉक्स ही पहनते हैं,
अगर आपने कभी भी खाना नहीं बनाया लेकिन कुछ ना कुछ नया ट्राई करने के लिए अपने अपने वाइफ को साथ में हेल्प करने के लिए मे बी एक नया रेसिपी आपने ढूंढ के बना लिया हो।
ब्रेक द रूटीन जो आप यूजुअली नहीं करते उससे आप बाहर आके डू समथिंग, अपने आप को अपने कंफर्ट जोन से बाहर लेके जाएं ताकि आपका माइंड भी, जो माइंड बहुत एक फनी ट्रिकी गेम प्ले करता है हमारे हमारे साथ, ध्यान में भी वो एक आदत बना लेता है, उसको भी पता है स्टार्टिंग स्टार्टिंग में थॉट्स आएंगे, कुछ टाइम अच्छा रहेगा, फिर वो भी एक ऑल्टरनेटिव ईगो का गेम शुरू कर देता है कि वो थॉट्स इसी type of nature of thoughts produce करना शुरू करते हैं। आपको लगे वाह मैं तो थॉटलेस हूँ, बट एक्चुअली आपका माइंड आपके साथ गेम खेल रहा है। तो ये breaking the routine helps to keep the mind in check always.
या एंड यूजुअली ये भी रहता है ना कि हम, मुझे ध्यान करना ऐसा पसंद है, म्यूज़िक ऐसा होना चाहिए, ऐसा मेरा फिक्स्ड सीट होना चाहिए, लाइट बंद होना चाहिए। तो इवन meditation के साथ हम ये करते हैं, meditation मुझे ऐसा ही पसंद है, म्यूज़िक ऐसा ही होना चाहिए, बहुत लाउड है कम होना चाहिए, मेरा जहाँ पर मैं बैठती हूँ, जहाँ पर मैं बैठता हूँ वैसा एक कंफर्टेबल पॉस्चर होना चाहिए, कंफर्टेबल जगह होना चाहिए, थोड़ा सा कुशन होना चाहिए। एक तरीके से हम फिक्स्ड माइंडसेट में चले जाते हैं। तो यूजुअली हम एक फिक्स माइंडसेट में चले जाते हैं, मुझे ध्यान ऐसा करना पसंद है, ध्यान ऐसा करने से मेरा अच्छा ध्यान लगता है। तो जब एक फिक्स्ड माइंडसेट में चले जाते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा ब्लंडर है। spirituality में एक्चुअली हम आने के बाद एक ओपननेस डेवलप होता है, हम हर एक चीज़ को एक ओपन तरीके से देखना चालू करते हैं। लेकिन जब हम फिक्स्ड माइंडसेट रखते हैं, spirituality में आने के बाद भी एक बॉक्स में हम जीने लगते हैं, बॉक्स माइंडसेट में जीने लगते हैं कि सीनियर है तो ऐसा रहना चाहिए, अगर एक लड़की है तो ऐसा रहना चाहिए, एक लड़का है तो ऐसा रहना चाहिए, अगर कोई अगर कोई घर में आता है एक मास्टर को ऐसा ही पेश आना चाहिए। हम एक बॉक्स माइंडसेट में लोगों को बांध बांध देते हैं। हम Even related to money, even पैसों से रिलेटेड spirituality में मनी नहीं आना चाहिए। अगर मनी आता है तो गलत है।
हम्म।
तो ये भी एक फिक्स्ड माइंडसेट है। हम जब हम spirituality में आना एक एक्चुअली एक ओपन माइंडसेट लाना है कि हर एक चीज़ को के प्रति एक एक्सेप्टेंस लेकर आना है कि जो भी हो रहा है सही हो रहा है।
हम्म।
जब हम एक जजमेंटल माइंडसेट लेकर आना चालू करते हैं वो spirituality नहीं है, क्योंकि spirituality का दूसरा नाम है ओपननेस।
Yeah. अगर आप दूसरे लोग की प्रगति को देख रहे हैं या उनके एक्सपीरियंसेस को सुन रहे हैं और आप उनके एक्सपीरियंसेस को जज करते हैं, वो भी एक स्पिरिचुअल ब्लंडर हो जाता है। हम अक्सर अपने अपने एक्सपीरियंसेस में बहुत सारी बुक्स कर, पढ़कर हम कहीं ना कहीं पे अपना विजडम को इंक्रीज़ कर रहे हैं एंड कहीं ना कहीं पे इस विजडम के पीछे, जैसे मैंने कहा था, माइंड गेम्स भी प्ले करता है। वो विजडम जो आपका स्वयं का नॉलेज नहीं बन जाता, वो आपके लिए ही एक माइंड गेम बन के एक Spiritual Ego डेवलप हो जाता है। I know better. तो जो नए लोग हैं उनको जब आप सिखा रहे हैं, आप यही उसी तरीके से सिखाते हैं कि ऐसे ही सही होता है, ऐसे ही होना चाहिए। और अगर अपनी जर्नी में एक्सप्लोर करते हुए वो अगर अपना पाथ चेंज भी करते हैं, अक्सर हम उसको एक जजमेंट के पर्सपेक्टिव से देख के कहते हैं कि वो जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही नहीं है। जब spirituality का एसेंस ओपननेस है, that means हर एक चीज़ जो भी कर रहा है, जिस भी तरीके से कर रहा है, वो बिल्कुल सही है, because वो भी अपने स्वयं की जर्नी में कुछ ना कुछ सीख के ही आगे बढ़ रहा है। कोई भी बात सही या गलत नहीं है। तो only thing is very important is आप अपने आप के साथ कितने ट्रूथ में जी रहे हैं। That's the purest dipstick test आपके spirituality का।
जब मैं सही कर रहा हूँ लेकिन वो दूसरा बंदा सही नहीं कर रहा है, जब हम फिंगर पॉइंट करना चालू करते हैं, that's the highest form of spiritual ego. Spirituality में एक ईगो लाना बहुत आसान है, क्योंकि जैसे आपने कहा I know, I know better than you.
Yeah. Yeah.
मैं पंद्रह साल से कर रहा हूँ, मैंने कितने dhyan किए हैं, मैंने कितने लोगों के साथ काम किया है, मैंने कितने सेशंस कराए हैं। ये एक तरीके से धीरे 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 हमें रियलाइज़ भी नहीं होता कि हमारे शब्द बदल जाते हैं। जब एक वी से एक आई बन जाता है, जब धीरे धीरे फॉलोअर्स बनने लगते हैं, जब हम शेयर करना बंद करते हैं, हम केवल एक ही तरीके से चीज़ें शेयर करते हैं, दूसरी चीज़ें शेयर नहीं करते हैं, तो धीरे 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 आप रियलाइज़ करेंगे आपके आसपास कितने लोगों को Spiritual Ego है, या छोड़ दीजिए अपने अंदर आप अपने आप को जाने कि क्या मेरे अंदर Spiritual Ego है कि नहीं।
Yeah. Yeah.
ये चीज़ें हमें डेफिनेटली चेक करना चाहिए हमारे अंदर, क्योंकि धीरे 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 आपको लगता तो है क्योंकि आप dhyan कर रहे हैं कि आप आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जब ये ये चीज़ें हम अब चेक नहीं करते हैं तो हमारा ऑरा भी श्रिंक होने लगता है और हम धीरे धीरे जो हम spirituality में करने आए थे उससे पीछे हट जाते हैं। तो डेफिनेटली हर एक पर्सन को चेक करना चाहिए, हम सभी को डेली चेक करना चाहिए।
Yeah.
ये नहीं कि हाँ मेरे अंदर कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं करना। डेली जैसे हम अपने आप को भी क्वेश्चन करते हैं, चेक करते हैं, ताकि हम right word, right thoughts, right action हर बार अवेयरनेस के साथ करें।
अच्छा, इसमें एक मुझे एक एग्जाम्पल याद आया है। तो हमें spirituality में एक्सप्रेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट हम कहते हैं, तो ऑफकोर्स हम एक्सप्रेस करते भी हैं अपने इमोशंस को।
कहीं ना कहीं पे अगर हम अपने आप को सेल्फ चेक नहीं करते कि हमारे इमोशंस का एक्सप्रेशन कहाँ से आ रहा है, आपका माइंड आपको बताएगा कि ये एक्सप्रेस करना इंपॉर्टेंट है, ये ऐसे ही करने का तरीका है, या मेरी भावना है मुझे व्यक्त करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना इंपॉर्टेंट अपना एक्सप्रेशन है उतना ही इंपॉर्टेंट है आप कब, कहाँ और कैसे उस वर्ड्स को एक्सप्रेस करते हैं।
तो ब्रह्मर्षि patriji एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करते हैं, वो है कॉमन सेंस, जो बहुत अनकॉमन है। जब हम केवल अपने आप को देखते हैं, अपने आसपास के लोगों को हम नहीं एक इम्पोर्टेंस देते हैं, आप अपने आप की आवाज़, अपने आप की बातें ही इम्पोर्टेंट लगते हैं, तो यही कॉमन सेंस के विपरीत जाना है। कॉमन सेंस ये है कि आपके आसपास जो भी है, हर एक पर्सन को एक अपॉर्चुनिटी होना चाहिए बात करने के लिए। हर एक पर्सन के पास एक अनुभव है। जब हम दूसरों को आगे बढ़ाते हैं, दूसरों को इम्पोर्टेंस देते हैं और दूसरों को आगे करते हैं अपना अनुभव साझा करने के लिए, और हम पीछे हटते हैं, that is what is the real common sense. Common sense में जैसे आपने कहा, कितना समय बात करते हैं, क्या बात करते हैं, कितना बात करते हैं, कितना लोगों को साथ में लेके चलते हैं, this is highest form of common sense. And Brahmarshi Patriji हमेशा, आप कोई भी सेशन देख लीजिए patriji का, जो लोग पहली बार देख रहे हैं, हर बार वो दूसरों को चांस देते हैं बात करने के लिए, उसके बाद लास्ट में वो बात करते हैं।
जब भी अगर वो डांटते भी हैं, because he sir is very famous for डांटना, अगर वो डांटते भी हैं, उस डांट के बाद इमीडिएटली वो एक पर्सन को इतना प्यार अनुभव कराते हैं, मे बी वो मे बी उनको खाना परोसते समय उनको एक्स्ट्रा स्पेशल केयर अटेंशन देते हैं ताकि उस पर्सन को समझ में आ जाए। एक गुरु तत्व patriji के एक्शंस में हम महसूस करते हैं, but in our everyday life, in our दिनचर्या, spirituality में जितना अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना इंपॉर्टेंट है, मे बी आपके रिलेशनशिप में, आपके बच्चों के साथ जो आप फील कर रहे हैं, आपके इमोशंस को एक्सप्रेस करने के लिए आप मोटिवेटेड फील करते हैं, पर अगर ये इमोशंस ट्रिगर्ड हैं आपके ईगो से, यानी कि आप उनको फील कराना चाहते हो इन्फीरियर या गलत, या आप जो कर रहे हो बिल्कुल सही नहीं है, उस भाव से अगर आप उनको गलत दिखाने के लिए अपने वर्ड्स को एक्सप्रेस करते हैं तो that is not a right expression at all. तो ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट है समय समय पर अपने अपने आप को चेक करने के लिए कि हम जो भी बोल रहे हैं, कर रहे हैं, वो किस स्पेस से है। एंड एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे लाइफ की मेरे लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन रहा है, वो है अपने काम को बांटना। हम जब कोई भी काम करना शुरू कर देते हैं, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में हम उसको सीखते हैं, सीखते सीखते let's say for example dhyan प्रचार ही करना, मे बी हमने शुरू शुरुआत किया, अपने घर पे करना शुरू किया, अपने पड़ोसियों को पड़ोसियों को बताना शुरू किया, we started to teach meditation धीरे धीरे से, पर धीरे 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 जैसे आप काम करना, आप जैसे आपने ये प्रचार करना शुरू किया, बेहतर होने लगे। कोई भी कार्य को आप रेपिटेटिवली करते रहेंगे, of course you will get good at it. अगर आप किसी की माँ या पिताजी हो, या आप किसी के डॉटर इन लॉ या सन इन लॉ हो, जो भी रिश्ते हम निभाते हैं, धीरे धीरे आध्यात्मिकता में एक फाइन ट्यून कॉमन सेंस हम डेवलप करना शुरू करते हैं और हम धीरे धीरे नए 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 चीज़ों को एक अलग नज़रअंदाज से करना सीखते हैं। पर जैसे हम इस कार्य को करना शुरू करते हैं, स्पेशली जब हम प्रोजेक्ट्स उठाना शुरू करते हैं, for us it was PMC Hindi starting में, हम स्मॉल ग्रुप थे, बहुत आसान था, हम सब चार लोग थे तो हमने काम डिवाइड करना शुरू किया। पर जैसे जैसे काम बढ़ने लगा और आपका ग्रुप एक दो चार से दस पंद्रह बीस पच्चीस लोग बनने लगे, पाँच हज़ार लोग बनने लगे, जो एक अक्सर हम ये जो गलती कर बैठते हैं वो है कि मैं ही सब कुछ अच्छा कर सकता हूँ, मैं दूसरे को कैसे समझाऊँ, because मैं ही सीख रही हूँ, मुझे ही बेहतर पता है, मैं कैसे किसी और को समझाऊँ, मेरे विचार कैसे हैं। ये बहुत एक सेपरेशन माइंडसेट से आता है। ब्रह्मर्षि patriji ने जो हमें सिखाया वो है कि हर एक इंसान हर एक चीज़ कर सकता है, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो दूसरा इंसान नहीं कर सकता। अगर आप किसी जगह पर हो तो आपके लिए वो कार्य करना इम्पोर्टेंट है। अगर आपको किसी ने कुछ कार्य करने के लिए प्रोत्साहन दिया है, कुछ टिप्स दिए हैं, कुछ आपने खुद हार्डवर्क किया है उस चीज़ को सीखने के लिए, तो इमीडिएटली हमारी जिम्मेदारी बन जाती है कि हम दूसरों को भी वो सिखाना शुरू करें। spirituality का एसेंस है दूसरों को मदद करना, हेल्पिंग अदर्स। आपने जो सीखा है वो दूसरे लोग को सिखाना चाहिए। अगर आपने आज ध्यान प्रचार करना सीखा है, आपका फ़र्ज़ बन जाता है कि आप उस पर्सन को प्रेरित करें, प्रोत्साहित करें कि वो जाके किसी और को ध्यान सिखाना शुरू करे। spirituality में भीड़ माइंडसेट या ग्रुपिज्म माइंडसेट नहीं है। जितना इम्पोर्टेंट है ग्रुप कॉन्शियसनेस, उतना ही इम्पोर्टेंट है इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस। हमारा फ़र्ज़ है कि हम हर एक को एक मास्टर बनाएं। जिस दिन हमारा वो एक माइंडसेट शिफ्ट हो जाता है कि ये मेरा ग्रुप है, ये तुम्हारा ग्रुप है, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप, मेरे ग्रुप का नाम के साथ जब वो मेरा अटैचमेंट बढ़ जाता है, वो भी in the most beautiful thing like spirituality, कि आप जान लें कि आपने खुद के लिए गड्ढा खोद कर आप उसमें खुद जंप कर रहे हैं। spirituality मीन्स अल्टीमेट ओपननेस। जो आपने सीखा है वो आपको हर एक तक सिखाना है। तो इसलिए हम pmc hindi में मोटिवेट करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कि आप आइए, अगर आपको ध्यान सिखाना आता है प्लीज़ कम फॉरवर्ड, ताकि आप और लोगों को मोटिवेट कर सके और लोगों तक ध्यान पहुंचाने के लिए। We are so grateful to Patri ji कि उन्होंने समय समय पर हमें pmc hindi का प्लेटफॉर्म देके हमारे अंदर एक सेल्फ चेक क्रिएट कर दिया है कि क्या जिस उद्देश्य के लिए pssm और ये जो आंदोलन है ये ये स्थापित हुआ था, वो कार्य निरंतर चलते रहे। तो pmc hindi में कोई एक मास्टर इम्पॉर्टेंट नहीं है, हर एक मास्टर उतना ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हर एक मास्टर वो विश्व कल्याण का कार्य कर रहा है ध्यान प्रचार करने का। अगर सिर्फ आप ग्रो कर रहे हैं तो एक ही इंसान ग्रो होता है, पर अगर आपके माध्यम से हजारों लोग प्रेरित होते हैं तो पूरे ब्रह्मांड को ये इम्पैक्ट करता है। जितना इम्पोर्टेंट एक इंसान है उतना ही इम्पोर्टेंट है एक प्लस एक जिसको आपने सिखाया है।
तो असली मास्टर वही है जो दूसरे मास्टर्स को तैयार करता है।
तो एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एक इल्यूजन बन ही जाता है क्योंकि हम spirituality में आते हैं, हम ब्रिंगर्स ऑफ द डॉन, ये जब हायर सॉर्ट ऑफ विजडम सुनने लगते हैं, आकाशिक रिकॉर्ड्स, चक्रास, कुंडलनी, ये सारी चीज़ें सुनते हैं तो ये एक लेवल का विजडम लगता है। ये एक बेसिक लेवल ऑफ विजडम है Anapanasati. Next level of wisdom ये है आकाशिक रिकॉर्ड्स। और कई विजडम है, कई चैनलिंग है, सुनते हैं तो कई कई लोग ये समझते हैं कि ये बहुत हायर विजडम है, कुछ तरीके के लोगों को समझ में नहीं आएगा। जब हम एक बाइफर्केशन करते हैं, जब हम एक डिवीजन कर देते हैं कि ये लोअर विजडम है, ये हायर विजडम है और कई लोगों को समझ में नहीं आएगा, दुनिया रेडी नहीं है इन सब चीज़ों के लिए, ये जान लीजिए कि ये Spiritual Ego ही बात कर रहा है।
Yeah.
हर एक चैनल मास्टर एक समय पे आया है विजडम देने के लिए। अगर उन्होंने किताब के रूप में लिखा है वो सभी के लिए है। ये ऐसा किताब नहीं है जो एक्सक्लूसिव है कई लोगों के लिए, ये किताब सभी के लिए है, ये विजडम सभी के लिए है। ब्रह्मर्षि patriji ने डे वन ऑफ spirituality में मुझे मृत्यु के बारे में बताया। बच्चे को मृत्यु के बारे में बोलने की क्या ज़रूरत है, वो तो बाद में, बाद में जानने की बात है, लेकिन डे वन से उन्होंने मृत्यु के बारे में बताया। और कभी patriji ने बाइफर्केट नहीं किया कि ये हायर विजडम है, इनको नहीं बताना चाहिए, ये लोअर विजडम है, ये पहले गो में बताना चाहिए।
Yeah.
शुरुआत से ही higher wisdom, so to say higher wisdom उन्होंने सभी को बताया।
Yeah.
ध्यानमा चक्र में जहाँ पे मास लोग बैठते हैं, जहाँ पे गांव-गांव के लोग आके बैठते हैं, उन सभी को प्लेडियन एजेंडा, इन सब चीज़ों के बारे में, सीरियन के बारे में बताया, ये ऐसे बीइंग्स के बारे में बताया जो आमतौर पर हम देख नहीं सकते हैं।
Yeah.
ये एलियन, सोटो से एलियंस बोलते हैं, लेकिन ये हायर मास्टर्स हैं जिन्होंने धरती पर आकर एक मैसेज बताया।
Yeah.
तो जब ब्रह्मर्षि patriji ने कभी नहीं किया तो हम क्यों करते हैं?
Yeah.
तो हर एक चीज़ हर एक पर्सन के लिए ओपन है।
Yeah.
Three D, four D, five D, ये सब यहाँ पर ही है।
Yeah.
हमें ऐसा नहीं समझना कि आप लोगों को समझ में नहीं आएगा।
Yeah.
जब हम बात करने के समय पे जब हम समझते हैं कि प्रजा को समझ में नहीं आएगी, तो समझ लीजिए वो Spiritual Ego ही बात कर रहा है।
Yes.
तो Spiritual Ego को जान लेना, आइडेंटिफाई करना और उससे इमीडिएटली बाहर आना बहुत ज़रूरी है।
It is very natural to have different groups. Soul groups अलग-अलग हो सकते हैं। pssm में हम बहुत देखते हैं ऐसे ओकल्ट साइंस के रिसर्चर्स वाले थर्ड आई मास्टर्स होते हैं जो दूसरे हायर वर्ल्ड्स का विजडम लेके वो जन जन तक पहुंचाने के लिए वो अपना कार्य करते हैं। कुछ लोग हैं जो सिर्फ ध्यान प्रचार का काम, जहाँ पर कुछ भी नहीं है वहाँ पर आविष्कार कर कर ध्यान प्रचार दिन रात लगकर, मे बी खाना खाए ना खाए, बहुत एक्सट्रीम कंडीशंस में भी ध्यान प्रचार करते हैं। जैसे pssm एक बड़ा यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी में जैसे मैकेनिक, जैसे हम जनरल यूनिवर्सिटी में मैकेनिकल, मेडिकल, बिजनेस और एमबीए अलग-अलग स्कूल्स रखते हैं, वैसे ही pssm में भी अलग-अलग अलग डिपार्टमेंट्स है। कुछ लोगों का डीएनए एक्टिवेशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो सकता है, वो स्कूल है वो सिर्फ उसी पॉइंट पे रिसर्च करते हैं। कुछ लोगों का होता है कि सिर्फ चैनलिंग वो करते हैं, कुछ लोगों को है कि वो सिर्फ ऑरा स्टडी करते हैं, कुछ लोग सिर्फ ध्यान प्रचार ही करते हैं। ये सब अलग-अलग डिपार्टमेंट्स है, बट एक ही छत्र छाया में जो pssm, जो ग्रुप कॉन्शियसनेस है, जो सिर्फ ना केवल जो पिरामिड मास्टर्स है उन्हीं का ही समूह नहीं, हर एक आध्यात्मिक इंसान इस भूमंडल पर जो अपने आप को अपनी दिव्यता के साथ जोड़कर कार्य कर रहा है उसका समूह है। तो जब हम किसी और को अपने आप से दूर करते हैं तो हम ही अपने आप को एक ईगो स्टेट में ले आते हैं। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो Spiritual Ego को अगर हम उसका पर्दाफाश करना चाहते हैं तो एक ही एक चीज़ है जो आपका, जो मैंने आपसे बहुत सीखा है, वो है मनसा वाचा कर्मणा alignment, alignment of your thoughts, words and actions. जो मैं सोच रहा हूँ, जो मैं फील कर रहा हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ, जो मैं कर रहा हूँ, क्या उसमें अलाइनमेंट है? मैं बोल तो रही हूँ आपको हर वक्त पॉजिटिव रहना चाहिए, बट मैं अपना पलक झपकते ही, अपना सर घूमते ही मैं बोलती हूँ अरे ये सब बर्बाद है, मेरे साथ ऐसे ही होता है करके, तो आप, आप बिल्कुल स्पिरिचुअल पाथ में नहीं हैं। अगर आप कहते हैं ओनली पॉजिटिव वर्ड्स, तो आपके मुख से सिर्फ पॉजिटिव वर्ड्स आने चाहिए। हमें अपने अंदर इतना अवेयरनेस डेवलप करना है कि जो हम कर रहे हैं, सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं, बोल रहे हैं, वो सभी में अलाइनमेंट होना चाहिए। हाँ, ये एक बहुत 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 सुई धागे वाले चलने वाले पाथ का एक, एक एग्जाम्पल है, बट अगर हमने हर दिन अपने लिए ये एक प्रण ले लिया that I will live my hundred percent, then we are truly living as a spiritual being.
Wonderful. हर एक सेकंड अपने आप को चेक करना बहुत ज़रूरी है। हम क्या सोच रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, यही है spirituality. तो यही है एक्चुअली मास्टरी, अपने मनसा, अपने वाचा और अपने कर्मणा को चेक करना। कोई भी ट्रैप में अगर आप आ गए हैं तो उससे बाहर आने का मार्ग है इन तीनों को चेक करना। जब ये तीन अलाइन रहते हैं, हम पूरी तरीके से अवेयरनेस में जी रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि बस मैं ध्यान कर रहा हूँ तो सब कुछ, सब कुछ बढ़िया है। अपने आप को टाइम टू टाइम चेक करना कि मैं कोई भी नया सिचुएशन आता है मैं कैसे बिहेव कर रहा हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट। कमेंट करके ज़रूर बताएं, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे ज़रूर मैसेज कर सकते हैं कि क्या क्वेश्चंस, क्या सवाल, क्या कॉन्सेप्ट्स, क्या नया चीज़ आप जानना चाहते हैं।